हेलो फ्रेंड्स, देखिए कल हमने यहाँ पर बात करी थी कि म्यूचुअल फंड DIIs जो डोमेस्टिक Institutional Investors है वो कहाँ पर पैसे डाल रहे हैं, तो उससे रिलेटेड हमने यहाँ पर वीडियो बनाई थी, वो जाके यहाँ पर देख लेना, ग्यारह स्टॉक्स में पैसे लगाया था। आज सेम FIIs कहाँ पर पैसा लगा रहे हैं, लगभग बारह स्टॉक्स ऐसे हैं जहाँ पर उन्होंने पैसे लगाए हैं। हम अपना पर्टिकुलर व्यू देते हुए नजर आएंगे, देखेंगे कि वहां पर हमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, क्योंकि देखिए जहाँ स्टॉक्स में कल भी ये बात कर रहा था, जब भी कोई चीज भागती है या कोई चीज गिरती है उसके पीछे की सिंपल वजह क्या होती है, किसी का बाइंग करना या सेलिंग करना। अगर सेलिंग आती रहेगी ओके तो चीजें गिरती हुई नजर आएगी, और कोई चीज अगर भाग रही है तो मतलब कोई ना कोई यहाँ पर खरीद रहा है। तो वो कैसे पता करते हैं, उसके लिए या एक मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ बहुत जल्दी, और उससे भी पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि यहाँ पर हमारा ये कोर्स है जहाँ पर हम सिखाते हैं technical research, fundamental, risk management, थोड़ा बहुत ऑप्शन का तड़का, वो सब चीज़ हम यहाँ पर लगाते हुए नजर आते हैं। कौन बाई कर रहा है, कहाँ बाई कर रहा है, कैसे बाई कर रहा है, ओके। वो यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर हम जाएंगे और यहाँ पर हमें पता चल जाएगी, यहाँ तो पता चल जाएगी, इसमें कोई परेशानी नहीं है, बट लेट पता चलेगी। तुरंत पता करना है कि आज किसने बाइंग किया, तो उसके लिए ये कोर्स है, इस कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं। सत्रह हजार पाँच सौ का ये कोर्स है। प्रैक्टिकल लर्निंग, थ्री मंथ्स की प्रैक्टिकल लर्निंग, ऑनलाइन नोट्स दिए जाएंगे, पूरा कोर्स कंप्लीट कराया जाएगा। और एक बार जब इस कोर्स को करके निकलोगे ना, तो एक प्योर जिसे कहते हैं ट्रेडर और इन्वेस्टर वो बन के निकलोगे, और किसी भी मार्केट में वर्ल्ड की अच्छे खासा काम करते हुए नजर आओगे। किसी का भी केवल चार्ट देख के पता कर पाओगे कि यहाँ पर क्या करना है या क्या नहीं करना है। और यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों पे कांटेक्ट करके आप हमसे यहाँ पर चीजें सीख सकते हैं और मार्केट में मास्टर बन सकते हैं और खुद के बॉस बन सकते हैं और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। और इससे पहले एक और चीज कि आप हमारा WhatsApp group ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पर वन थाउजेंड रुपीज पर मंथ की फीस है। और किसी का पोर्टफोलियो अगर बड़ा है ओके, तो वो क्या कर सकता है, वो हमें कांटेक्ट कर सकता है, उसके चार्जेस थोड़े से अलग है ओके। और पर्सनली मैं उस चीज को यहाँ पर देखता हुआ नजर आता हूँ कि कब बाइंग करनी है, कब सेलिंग करनी है, कहाँ पर बेचना है, कहाँ पर खरीदना है, यहाँ जैसे बेचना है, यहाँ कैसे खरीदना है, वो सब चीज यहाँ पता चलती हुई नजर आएगी। तो आप इन नंबरों पे ही कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो फॉरेन इन्वेस्टर्स कहाँ पर पैसा लगा रहे हैं, तो ऐसे बारह स्टॉक्स है, उस बारह स्टॉक्स पे मैं अपनी राय देता हुआ नजर आऊंगा। तो एक एक करके हम उन स्टॉक्स की तरफ निगाहें बनाते हैं। सबसे पहले बात करूं CarTrade. CarTrade की अगर हम बात करें तो ये जो शेयर है, ये शेयर बहुत पिटता हुआ नजर आया है। जब से आया है तब से लगभग लगभग अगर मैं बात करूं तो एक बेहतरीन इसमें एक गिरावट होती हुई नजर आई है। यहाँ पर अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं इस शेयर में लगभग सत्तर अस्सी परसेंट के आसपास की गिरावट एक नॉर्मली होती हुई नजर आ चुकी है। यहाँ पर अगर हम देखते हैं थोड़ा सा, हम्म, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखोगे तो लगभग 80% के आसपास ये शेयर यहाँ पर ऑलरेडी गिर, गिरता हुआ नजर आ चुका है। इसके बाद अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे 2-3 दिन से एक अच्छी खासी तेजी होती हुई नजर आई है। यहाँ देखिए कल भी तीन दिन से एक अच्छी खासी तेजी है। क्या हमें ये शेयर खरीदना चाहिए? तो देखिए जो नेगेटिविटी थी, पहले ये शेयर था ओके गिरता हुआ नजर आ रहा था जस्ट because यहाँ पर बोनसेस ज्यादा दिए जा रहे थे अपने क्लाइंट्स को, अपने एम्प्लॉयज को, जिस वजह से यहाँ पर चीजें गिरती हुई नजर आ रही थी। बट और जैसे जैसे पहले कंपनी अच्छा का बिजनेस कर रही थी, बीच में बिल्कुल ही नेगेटिव, बट अब धीरे धीरे आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर मार्जिन सुधरते हुए नजर आ रहे हैं। जो घाटे में था वो प्रॉफिट में बदलता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, थोड़ा सा आप यहाँ पर इसके बारे में सोच सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो 16 से 17 हुआ, 17 से 19 हुआ, 19 से 21, 21 से 72% के शेयर यहाँ पर FIIS में आया। अब आप इनमें से कुछ लोग यहाँ से ट्रांसफर होके यहाँ पर भी गए, ओके, तो हमें ये भूलना नहीं है, तो वरना आप सोचो कि पूरे के पूरे ये चले, कुछ पब्लिक में थे वो यहाँ पर पहुंच गए, बट स्टिल आप देखेंगे तो FIIS यहाँ पर बाइंग करते हुए नजर आ रहे हैं। तो एक बार इस पर्टिकुलर शेयर की तरफ आप निगाहें बना सकते हैं। ओके, यहाँ पर अगर मैं बात करूं क्या अभी खरीदना चाहिए, अ, अगर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं तो यहाँ पर आप खरीद सकते हैं, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। बट स्टिल मैं आपसे कहूंगा कि लगभग लगभग इस शेयर को एक रेंज से निकलने दीजिए, और वो रेंज क्या है <clears throat> अच्छी खासी, देखिए एक रेंज तो ये है, इससे निकलने दीजिए, तब यहाँ पर आप एक छोटा सा स्टॉप लॉस रख के काम कर सकते हैं। अदरवाइज इस शेयर को यहाँ पर सबसे पहले इस रेंज से निकलने दीजिए। जैसे ये 561 का लेवल निकालेगा, अभी मुझे लगता है कि यहाँ 561 तक जाता हुआ दिखाई दे रहा है, बट यहाँ से जैसे ही निकलेगा एक, तो इसमें एक तेजी होगी। और कौन सी तेजी होगी, जैसे इसमें यहाँ पर गिरावट हुई थी ना, कुछ महीनों में शेयर नीचे आ गया था, ऐसे ही कुछ महीनों में शेयर ऊपर जाता हुआ नजर आएगा। तो CARTRADE की तरफ आपको ध्यान रखना। दूसरे शेयर की अगर हम बात करूं तो दूसरा शेयर है ASTERDM. ये हेल्थ केयर का शेयर है, काफी बेहतरीन नंबर आते हुए दिखाई दे रहे हैं। शायद एक आध क्वार्टर में यहाँ पर प्रॉब्लम रह सकती है, बट स्टिल FIIS का विजन क्या होता है, लंबा, तो वो अभी से खरीद रहे हैं क्योंकि उन्हें पता है कि आगे इसके फंडामेंटल चेंज होने वाले हैं। यहाँ देखिए 11% से 42% होते हुए नजर आए। कुछ लोग यहाँ पर थे वो यहाँ पर से यहाँ चले गए हैं, बट स्टिल वो लगातार यहाँ पर बाइंग कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो 8% से 10, 10 से 11, 11 से 12, 12 से यहाँ पर 42 होते हुए नजर आए। तो आप ASTERDM की तरफ क्या कर सकते हो, ध्यान दे सकते हो। और मैं आपको केवल और केवल इससे रिलेटेड वीडियो बनाऊंगा, बट मैं आपको थोड़ा सा व्यू दे रहा हूँ केवल और केवल टेक, टेक्निकल की, टेक्निकल में क्या होता हुआ नजर आ रहा है। ASTERDM की बात करें, यहाँ पर तेजी होती हुई नजर आई। जब तक ये इस लेवल से नहीं निकलेगा तब तक इसमें ऐसी कोई खास तेजी होती हुई नजर नहीं आती। यहाँ पर हम देखें चीजें अच्छी नजर आती है, सब कुछ अच्छा खासा है। अगर एक स्टॉप लॉस अगर आप ले भी रहे हैं तो यहाँ पर लगा के चलिएगा चौंतीस रुपये पैंतीस रुपये का। ओके, और यहाँ पर लंबा लॉन्ग हो सकते हैं और यहाँ पर 235 के आसपास आए तो यहाँ पर बाइंग थोड़ी सी बनती हुई नजर आती हुई दिखाई दे रही है। तो इस शेयर की तरफ ध्यान दीजिएगा, ASTERDM. ओके, ये अच्छा खासा भागता हुआ नजर आ सकता है, थोड़ा सा नीचे आके फिर ऊपर जाता हुआ दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। तो ASTERDM की तरफ ध्यान दीजिए, छोटा सा स्टॉप लॉस और कम रिस्क हाई प्रॉफिट वाला ये स्टॉक्स नजर आता है। इसके अलावा IIFL wealth, okay, IIFL ये जो शेयर है इस, एक मिनट दीजिए, हम्म, IIFL WEALTH ये जो शेयर है यहाँ पर भी आप इस शेयर की तरफ क्या कर सकते हो, ध्यान दे सकते हो। एक मिनट यहाँ पर, हम्म, ठीक है, हम टेक्निकल भी ले लेते हैं सीधे। ओके, IIFL WEALTH ये शेयर था, चला गया है यहाँ से, एक मिनट दीजिए मुझे, शायद फाइनेंस इसका नाम हो गया है। ओके, तो इसे ही देख लेते हैं, कोई परेशानी नहीं है यहाँ पर। IIFL WEALTH था, एक मिनट, IIFL finance ये देख लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर भी FIIs लगातार हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं, बीस से, बीस, बीस से यहाँ पर तेईस, तेईस से पच्चीस, पच्चीस सत्ताईस। तो यहाँ पर इस शेयर की तरफ भी आपको क्या करनी है, निगाह बना के चलनी है। तो IIFL finance और IIFL WEALTH दोनों ही शेयर यहाँ पर आ, उनकी रेडार पे, और यहाँ पर आप देख भी रहे होंगे कुछ दिनों से अच्छा खासा बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पर बनती हुई नजर आ रही है। क्या शेयर को यहाँ पर खरीद लेना चाहिए, वो एक आपका क्वेश्चन है। तो उस क्वेश्चन का आंसर ये है कि यहाँ पर शेयर में एक तेजी हो सकती है, बट शेयर को निकलने दीजिए, एक रेंज से निकलने दीजिए। तेजी कब होती है? तेजी तब होती है जब यहाँ पर शेयर एक रेंज से निकलता है। जैसे ही रेंज से निकलेगा एक तेजी होती हुई नजर आएगी जो फास्ट तेजी होगी, यहाँ पर पैसा लगाने में आपको ये मजा आएगा, कुछ दिनों में पैसा बनेगा। तो यहाँ पर पाँच सौ बीस रुपये का, पाँच सौ पच्चीस रुपये का लेवल निकले, यहाँ पर टिके, फिर एक तेजी होती है जो इसे शायद डबल तक भी लेके जा सकते हैं। तो यहाँ पर IIFL finance और IIFL WEALTH की तरफ ध्यान दे सकते हैं। इसके अलावा ZOMATO, ZOMATO के शेयर में भी यहाँ पर FIIs की बाइंग होती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर देखिए नौ सौ फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन से फिफ्टी सिक्स के आसपास थोड़ी सी हिस्सेदारी यहाँ कम करिए, बट ये दिसंबर का है, मार्च में और बाइंग करिए। ये मार्च के डेटे की डेटा की बात कर रहा हूँ मैं, ओके, यहाँ मैं छोटे मोटे डेटा की बात नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पर अच्छी खासी बाइंग होती हुई नजर आ रही है, बल्क डील होती हुई नजर आ रही है। तो इस शेयर की तरफ आप ध्यान दे सकते हैं। इसके अगर हम बात करें, यहाँ पर देख लीजिए टेक्निकल व्यू एक बार ले लेते हैं क्या है यहाँ पर। तो देखिए ये इसकी रेंज मैंने ऑलरेडी बना रखी है, इस रेंज में चल रहा है। ओके, इस रेंज में या तो ये नीचे की तरफ जाए या ऊपर की तरफ जाए, तब यहाँ पर एक बाइंग या सेलिंग बनती हुई नजर आएगी। तो यहाँ पर अभी फिलहाल के लिए मैं आपको एक लेवल दे रहा हूँ, अगर ये यहाँ से ऊपर निकले तब आप यहाँ पर इसके बारे में सोच सकते हैं, लगभग छप्पन रुपए का लेवल निकाले तब लीजिए, तो ये शेयर यहाँ तक 74 तक जाएगा। बट स्टिल नीचे अगर आता है तो अगर ये लेवल तोड़ता है तो सेल करिएगा, तो यहाँ पर पैसा बनेगा और ये नीचे फिर 41 का लेवल भी टच कर सकता है। तो ZOMATO की तरफ यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। दूसरे स्टॉक्स की तरफ अगर हम देखें तो दूसरा स्टॉक है PB FINTECH, PB FINTECH policy बाजार को कहा जाता है। ओके, अब ये शेयर भी आया था, इसने देखिए एक अच्छी खासी तेजी यहाँ पर दिखाई है, बट क्या अभी लेना चाहिए? अभी यहाँ पर थोड़ा सा अगर ये शेयर यहाँ पर रुकता है 588 के आसपास और दोबारा ऊपर की तरफ मूव करना शुरू करता है तो आप यहाँ पर ले सकते हैं। फिर ये शेयर 700, 800 और यहाँ पर अलग-अलग लेवल यहाँ पर दिखा सकता है। बट मुझे क्या लगता है कि यहाँ पर एक फेक ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया है, शायद चीजें थोड़ी सी नीचे आएगी और फिर कुछ दिनों का कंसोलिडेशन फिर भागेगी। तो PB FINTECH की तरफ आपको ध्यान देना है, काफी बेहतरीन स्टॉक्स है और जैसे ही निकलेगा ये स्टॉक्स तो आपको फिर ये चौदह सौ, फोर्टीन हंड्रेड के आसपास का यहाँ पर लेवल दिखाता हुआ नजर आ जाएगा। इसके अलावा हम बात करते हैं STAR HEALTH. STAR HEALTH की बात करें तो आपको पता ही है राकेश झुनझुनवाला का एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट भी है। बस शेयर की अगर हम बात करें एक डाउन ट्रेंड में चल रहा है, बट यहाँ पर आप देखेंगे तो STAR HEALTH में इन्वेस्टेड कौन है? STAR HEALTH में इन्वेस्टेड है यहाँ पर FIIS. FIIS यहाँ पर अपना हिस्सेदारी बढ़ा रही है, 10 से देखिए 35% की हिस्सेदारी यहाँ पर होती हुई नजर आई है। यहाँ पर शायद कुछ लोग थे जो यहाँ पर थे वो यहाँ पर आते हुए दिखाई दिए, बट स्टिल यहाँ पर FIIS की हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई है, इसकी तरफ ध्यान देना है। यहाँ पर आप देखें तो शेयर में एक लगातार गिरावट आई है, एक रेंज में चलता हुआ नजर आ रहा है ये शेयर। किसमें चलता हुआ नजर आ रहा है? एक रेंज में। उस रेंज से इसे निकलना दीजिए, जैसे ही उस रेंज से यहाँ पर निकलेगा ओके चीजें यहाँ पर तेजी होती हुई नजर आएगी। कब करनी है इसमें तेजी? तो तेजी की अगर मैं बात करूँ तो इसे इस लेवल से निकलने दीजिए सबसे पहले। ओके, यहाँ पर से निकले, आ, निकलने का मतलब ये नहीं कि तुरंत निकला आपने खरीद लिया, इसका मतलब है थोड़ा देखिए, चार्ट देखिए इसका और वॉल्यूम प्राइस बिहेवियर देखिए, फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए क्या कैंडल बन रही है, उसके बेसिस पे अलग-अलग कंफर्मेशन होते हैं, उसके बेसिस पे यहाँ पर देखेंगे। जैसे यहाँ से निकलेगा चीजें तेजी होगी और यहाँ तक जाएगी, और इससे भी निकला तो यहाँ से, तो ध्यान दे सकते हैं, छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पर काम कर सकते हैं जब यहाँ से निकले तो। STAR HEALTH इस शेयर की तरफ ध्यान देना है। इसके अलावा आपको यहाँ पर ध्यान देना है KIMS पे। ओके, यहाँ पर KIMS आपको पता ही है एक बेहतरीन हॉस्पिटल से रिलेटेड यहाँ पर स्टॉक्स है। हम्म, आने दीजिए, देखिए Krishna institution medical, institution of medical science, ये इस पर्टिकुलर शेयर का है, ये भी नया शेयर है बट ये दूसरे शेयर की तरह गिरता हुआ नजर नहीं आया। एक रेंज यहाँ पर आया, आगने के बाद भागा, एक रेंज में चलता हुआ नजर आ रहा है। तो इस शेयर की तरफ आपको क्या करना है, ध्यान देना है। क्यों? क्योंकि जब ऐसे शेयर निकलते हैं तो यहाँ पर अच्छा पैसा बनता हुआ नजर आता है। रेंज क्या है? रेंज ही है। जब तक सोलह सौ रुपए की रेंज ऊपर की तरफ ना निकले तब तक आप यहाँ पर काम मत करिए। या छोटी रेंज की बात करूँ कि यहाँ से यहाँ तक जाने में भी तो टाइम लगेगा, तो यहाँ पर हम देखें तो इस रेंज को निकलने दीजिए। ओके, फोर्टीन ट्वेंटी के आसपास निकलेगा तो सबसे पहले पंद्रह सौ पचहत्तर, और पंद्रह सौ पचहत्तर का लेवल निकला तो और ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा। वॉल्यूम यहाँ पर अच्छे निकल नजर आ रहे हैं, चीजें अच्छी नजर आ रही है, तो ध्यान दे, दे सकते हैं KIMS की तरफ। इसके अलावा हम बात करें रेडिंगटन।
रेडिंगटन पे मेरा पर्सनली काफ़ी टाइम से यहाँ पर ध्यान है। शेयर पहले मेरा यहाँ ध्यान था तो अच्छा खासा भागा था, नीचे अब गिरा तो यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी बन सकती है। तो रेडिंगटन की तरफ आपको क्या करना है, ध्यान देना है कब यहाँ पर बाइंग करना है। बाइंग का लेवल है ये वाला, इस लेवल से निकलने दीजिए लगभग 175 का, तो इसमें एक तेजी होगी। और दूसरा लेवल है ये वाला, यहाँ पर से एक जब ये शेयर यहाँ से निकलेगा ओके, तो एक तेजी होती हुई आप मान सकते हैं 178 के आसपास। फिर यहाँ पर धीरे धीरे 200 200 का लेवल निकला तो और ऊपर जा सकता है। तो इस शेयर की तरफ आप क्या कर सकते हैं, ध्यान दे सकते हैं ओके। और छोटा छोटा स्टॉप लॉस रखना है, कोई बड़ा स्टॉप लॉस भी नहीं रखना है इन शेयरों में। इसके अलावा Arvind fashion okay, Arvind fashion की तरफ आपको ध्यान देना है। इस शेयर में भी FIIS यहाँ पर बाइंग कर रहे हैं, क्या अभी ले लेना चाहिए? नहीं, अभी एक लेवल है, इस लेवल से निकलने दीजिए। लगभग ये जो लेवल है ओके, तीन सौ का लेवल, इसे निकलने दीजिए। 300 का निकला 348 और धीरे धीरे ऊपर, और इन लेवलों को भी निकाला तो और ज़्यादा तेजी हो सकती है इसमें, बट डिपेंड करेगा रिजल्ट वगैरह के ऊपर। ऐसा नहीं है कि चीज़ें यहाँ पर मैंने बता दिया तो उसी तरीके से चलेगी, रिजल्ट भी थोड़ा मैटर करेगा, फंडामेंटल मैटर करेंगे और बैलेंस शीट मैटर करेगी। अभी डाउन ट्रेंड दिखाई दे रहा है और अगर शेयर यहाँ से नीचे गिरा 250 के आज नीचे गिरा तो यहाँ पर और नीचे गिर सकता है, फिर डेढ़ सौ रुपये और एक सौ बीस रुपये तक भी यहाँ पर आ सकता है। तो इसकी तरफ ध्यान दीजिए। IDFC first bank okay, इसकी तरफ आप यहाँ पर ध्यान दे सकते हैं। इस शेयर में भी यहाँ पर FIIS बाइंग कर रहे हैं और यहाँ पर देखिए कंसोलिडेशन होता हुआ नजर आ रहा है और ये कंसोलिडेशन जैसे ही निकलेगा याद रखिए एक तेजी होती हुई नजर आती हुई दिखाई दे सकती है। कौन सा लेवल है जहां पर से हम यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं? तो बाइंग का लेवल है ये वाला, इसे इस पर्टिकुलर रेंज से बाहर निकलने दीजिए ओके। जैसे ही ये इस पर्टिकुलर रेंज से बाहर निकलेगा, लगभग लगभग हम जो बात कर रहे हैं 64 की बात कर रहे हैं, 63 की बात कर रहे हैं, 64 का लेवल निकलने दीजिए। यहाँ पर बाइंग करिएगा, एक छोटा सा एक रुपए का या पचास पैसे का स्टॉप लॉस रखे, चीजें ऊपर जाएगी और अच्छे खासे टारगेट आपके यहाँ पर बनते हुए नजर आएंगे। तो IDFC की ये हो गया। इसके अलावा हम बात करेंगे GM Pfaudler. GM Pfaudler की अगर हम बात करें तो GM Pfaudler भी देख सकते हैं। आ, मैंने कल भी आपको बताया था कि वैसे तो मुझे ये स्टॉक्स पसंद नहीं है, to be very frank okay. यहाँ पर FIIs भी खरीद रहे हैं, DIs भी खरीद रहे हैं, दोनों का यहाँ पर ध्यान बना हुआ है। कल हमारे जब हमने वीडियो बनाई थी म्यूचुअल फंड में, इसमें भी ये स्टॉक्स था, मैंने आपको मना किया था। कंपनी तो अच्छी है, बिजनेस मॉडल अच्छा खासा है, बट इसके जो प्रमोटर्स है वो ट्रस्टवर्थी नहीं है, तो इस ऐसे शेयरों को यहाँ पर ध्यान में नहीं रखा करते। आ, मैं आपको इग्नोर करने की सलाह दूंगा, बट स्टिल आपको यहाँ पर रिस्क लेने का मौका चाहिए तो यहाँ पर आप खरीद सकते हैं। सोलह सौ इकसठ का लेवल निकले तब यहाँ पर खरीदिएगा तो एक तेजी होती हुई नजर आ सकती है। इसके अलावा लास्ट बट not least एक और शेयर है JSW steel, इसकी तरफ आप ध्यान दे सकते हैं। यहाँ पर भी FIIs यहाँ पर बाइंग करते हुए नजर आ रहे हैं।
अगर अभी भी बाइंग करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए सिक्स नाइन्टी टू का लेवल निकलने दीजिए तब बाइंग करिए और स्टॉप लॉस रखिए सिक्स सेवेंटी फाइव के आसपास का। यहाँ पर स्टॉप लॉस रखिए, यहाँ पर यहाँ पर खरीदिए सात सौ रुपये पे निकलने का। और जैसे ये निकलेगा तो सबसे पहले टारगेट ये है, दूसरा टारगेट ये है। फंडामेंटल मैंने चेक किए नहीं है, जब तक मैं इसे फंडामेंटली देखूँगा नहीं उससे रिलेटेड अगर आप कहेंगे तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा नीचे, मैं एक इंडिविजुअली वीडियो हर एक केस से रिलेटेड बना दूँगा जो जो आपको स्टॉक से रिलेटेड चाहिए होगा। तो एक रेंज है यहाँ देखिए, आप देख रहे होंगे 2021 से केवल कंसोलिडेशन है। यहाँ से जैसे निकला तेजी या फिर यहाँ से गिरा तो एक गिरावट होती हुई नजर आ सकती है, जो कि 500 और यहाँ पर 300 के लेवल भी यहाँ पर छू सकती है। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। ये FIIS और DIIs यहाँ पर बाइंग कर रहे हैं। कल की वीडियो यहाँ पर बनाई थी वो वीडियोस देख लीजिएगा, म्यूचुअल फंड कहाँ पर बाइंग कर रहे हैं। SCRIBE कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। Thank you so much, God bless.